हम माइल्स नाम के एक लड़के को देखते हैं जिसको हम सब लोगों की तरह Spider-Man बहुत पसंद था। उसके फादर को Spider-Man बहुत बुरा लगता था। माइल्स के अपने फादर के साथ शायद इसी वजह से कुछ खास बनती नहीं थी। उसके एक अंकल थे जिनका नाम था एरल और माइल्स प्लस फ्री टाइम में सिर्फ उनके पास आया करता था। माइल्स की लाइफ सिर्फ पढ़ाई में गुजर रही थी। वो हॉस्टल में रहता था और वीकेंड्स पर अपने घर आया करता था। अब वीकेंड ऑलमोस्ट एंड होने वाला था और उसे स्कूल वापस जाना था। अंकल एरल माइल्स को सर्विस स्टेशन लेकर के जाते हैं जो कि बिल्कुल खाली था। माइल्स को स्प्रे पेंटिंग का बहुत शौक था। अंकल एरल उसे कहता है कि इस वॉल पर पेंट करो और वो बहुत एक्साइटेड होकर एक स्प्रे केन से वहां पर पेंटिंग करने लगता है और इतनी प्यारी प्यारी ग्रिफिटीज बनाता है। वहां पर हम देखते हैं कि एक और स्पाइडर आता है और माइल्स को काट लेता है। इससे पहले कि Spider-Man मूवीज में तो हमने देखा है कि Spider-Man सिर्फ एक है, बट यहाँ पर कुछ नया होने वाला है। माइल्स दिन ही दिन में कुछ चेंज होने लगता है, जैसे कि उसकी हाइट ज्यादा हो जाती है और वो बहुत ही ज्यादा स्वेग करता है। इसके साथ ही साथ वो जिस चीज को हाथ लगाता है वे चिपक जाती थी। माइल्स अपनी बॉडी में होने वाली चंगेज के बारे में कुछ समझ नहीं आ रहा था, बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज था कि उसके साथ हो क्या रहा है। वो दीवारों पर चलने लगा था और साथ ही साथ पढ़ता था तो हर चीज उसके हाथों के साथ चिपक रही थी। इसके बाद वो सोचता है कि उसी सर्विस स्टेशन जाकर देखे कि वो स्पाइडर क्या था। वो वहां जाकर देखता है तो रियलाइज होता है कि ये स्पाइडर रेडियो एक्टिव है क्योंकि उसमें से इलेक्ट्रिसिटी निकल रही थी। माइल्स को अचानक से Spider-Man नजर आता है। वो किसी के साथ लड़ रहा था और साथ ही साथ एक बहुत बड़ा कोलाइडर भी नजर आता है। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि कोलाइडर क्या है। कोलाइडर एक बहुत बड़ी मशीन है जो कि लोगों को अलग डायमेंशन से ला सकती है और यहाँ के लोगों को किसी और डायमेंशन में भेज सकती है। इसका मतलब ये है कि यह मशीन अच्छी नहीं थी। यहाँ पर हम देखते हैं इधर के विलेन किंगपिन को, क्योंकि Spider-Man से लड़ रहा था वो शायद डायमेंशन से किसी को बुलाना चाहता था। बट यहाँ पर Spider-Man यानी कि पीटर पार्कर को पता था कि इस कोलाइडर से दुनिया भी तबाह हो सकती है। माइल्स Spider-Man को देख रहा था। यहाँ पर पीटर पार्कर की वाइब्स मार्क से मैच होती है और वो समझ जाता है कि इसके पास भी कुछ सुपर पावर है। दूसरी तरफ किंगपिन कोलाइडर को एक्टिवेट कर लेता है और वहां पर वह मॉन्स्टर से Spider-Man से लड़ रहा था। कोलाइडर के एक्टिवेट होने के साथ ही उसमें से इतनी स्टॉर्म वाइट निकलती है कि वो मॉन्स्टर स्वयं तबाह हो जाता है। पीटर पार्कर बहुत बुरे तरीके से सख्त होता है। माइल्स पीटर पार्कर के पास आता है, जिसके बाद पीटर उसे एक यूएसबी देता है कि तुम्हें ये कोलाइडर किसी भी तरीके से बंद करना होगा, अगर दोबारा एक्टिवेट हो क्या तो प्लानेट तबाह हो जाएगा। माइल्स के जाने के बाद किंगपिन वहां आता है ये देखने के लिए कि क्या Spider-Man जिंदा है, पर जब उसे पता चलता है कि यह अभी तक मरा नहीं है, वो Spider-Man को हमेशा के लिए मार देता है। दूसरी तरफ माइल्स को जबकि नजर आता है तो वो अपने घर के लिए भागता है और उसके पीछे प्रॉलर पीछा करता है। माइल्स को अपने घर पहुंचता है तो उसके पेरेंट्स बहुत हैरान होती है, चूंकि वीकेंड अभी आया नहीं था तो ये घर क्यों आ गया। वो अपने पेरेंट्स कहता है कि क्या मैं रात यहाँ रुक सकता हूँ। दूसरी तरफ न्यूज में ये कवर हो रहा था कि हमारी सिटी को बचाने वाला Spider-Man मर चुका है। नेक्स्ट डे Spider-Man का कॉस्ट्यूम खरीदता है और उस कॉन्फ्रेंस में जाता है जहां पर पीटर पार्कर की वाइफ एक ट्रिब्यूट पेश कर रही थी। वहां बहुत सारे लोग आए थे और सबने Spider-Man के कॉस्ट्यूम पहने थे। माइल्स सब ये बात समझ चुका था कि अब सिटी को बचाना उसका काम है, क्योंकि उसे Spider-Man को रिप्लेस करना होगा। माइल अब सारी चीजें ट्राई करने लगता है जो कि Spider-Man किया करता था। स्पाइडर यानी कि पीटर पार्कर वहां से तंग आकर वह पीटर पार्कर के ग्रेड पे जाता है। वहां पर वह देखता है कि पीटर पार्कर जैसा बिल्कुल एक आदमी लेटा है। उसको देखकर वो समझ आता है कि ये किसी और डायमेंशन से आया है। मतलब यह है कि जब को लाइट ऑन हुआ था और यहाँ का पीटर पार्कर मरा था, किसी और डायमेंशन के Spider-Man यहाँ आ गए थे। ये वाला Spider-Man ये कोई 35 या 40 ईयर का आदमी था जो कि मोटा भी था और बुरा भी। इसका नाम पीतल भी पार्कर था। जब कोलाइडर एक्टिवेट हुआ था तो ही अपनी डायमेंशन से यहाँ की डायमेंशन में आ गया का यानी कि माइल्स की डायमेंशन में। अब माइल्स को लेकर यहाँ से निकलता है और ही लोग ट्रैफिक में से बहुत मुश्किल से एक जगह पर पहुंचते हैं जहां पर ये नया वाला Spider-Man खुद को फ्री करता है। माइल्स को बताता है कि कैसे छुपे डिफरेंट स्टंट्स ट्राई कर रहा था तो वो यूएसबी टूट चुकी है और अब उसे नहीं पता कि कोलाइडर को कैसे बंद करे। ये दोनों ही की साइट कहती है कि अब कुछ कुछ ना कुछ वो कोलाइडर बंद करना होगा और साथ ही साथ यह भी कि हो सकता है और भी लोग डायमेंशन से यहाँ आए हूँ। ये दोनों डिसाइड करती हैं कि अब यूएसबी दोबारा बनानी होगी, जिसके लिए इनको किंगपिन की ऑफिस जाना होगा। माइल्स को अपनी पावर कंट्रोल करनी नहीं आती थी, इसलिए पीते पी पाकर उसे कहता है कि किंगपिन के ऑफिस में मैं जाऊंगा और तुम बाहर रुको। अब वह ऑफिस में चला जाता है और माइल्स उसका बाहर वेट करता है, पर उसको ख्याल आता है कि वो दूसरे डायमेंशन की पीटर पार्कर को नहीं मरते देखेगा और इसी सोच के साथ रूबी ऑफिस में चला जाता है। माइल्ड ऑफिस में जाता है तो हम देखते हैं डॉक्टर और लीबिया टीवीएस को और साथ ही साथ हमें पता चलता है कि जिस मकड़ी ने माइल्स को बाइट किया था कुछ ज्यादा ही स्पेशल था और पावरफुल भी, इसी वजह से माइल्स के पास इनविजिबल होने की भी सुपर पावर थी। जैसे ही डॉक्टर दिव्या वहां आती है, माइल्स खुद को में इनविजिबल कर लेता है और वो कोशिश करता है कि कंप्यूटर को हैक कर ले, पर जब वो कंप्यूटर हैक नहीं कर पाता तो वह पूरा का पूरा सीपीयू ही लेकर वहां से चला जाता है। अब टीवी है जब Spider-Man को देखती है तो को समझ आती है कि डायमेंशन Spider-Man तो मर चुका था, तो ये शायद किसी और डायमेंशन से आया होगा। उसकी सेल्स पर कुछ ट्राई करती है और वो रियलाइज करती है कि इसके सेल्स बॉडी में बहुत जल्दी मर रहे हैं। कोई के लिए इसी डायमेंशन मेरा तो ये भी बहुत जल्दी मर जाएगा। अब डॉक्टर को पता चल चुका था कि उसके कंप्यूटर का सीपीयू मिसिंग है, वो माइल्स लेकर चला गया है। इसके बाद वह अपनी रियल रूप में आती है जो कि था डॉक्टर टीवीएस का, और वो दोनों को फॉलो करने लगती है। ये दोनों उस बिल्डिंग से बाहर निकल चुकी थी और फिर भी डॉक्टर टीवीएस उनके पीछे थी, जहां पर हम एक और Spider-Man को देखते हैं जो कि एक फीमेल Spider-Man थी जो इस डायमेंशन में थी। माइल्स की क्लास दलो व इनपुट के और डायमेंशन वो फीमेल Spider-Man भी जिसका पार्टनर था मेल Spider-Man. हमें यहाँ पर किंगपिन की स्टोरी के बारे में भी पता चलता है।
कि कैसे वो एक दिन Spider-Man को मारने वाला था, पर वहां पर उसकी वाइफ और उसका बच्चा आ जाता है। किंगपिन की रियलिटी देखकर उसकी वाइफ और उसका बच्चा वहां से चले जाते हैं। तो रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो जाता है जिसमें वो दोनों मर जाते हैं। किंगपिन ने भी यह कोलाइडर बनाया था ताकि वो दूसरी डायमेंशन से अपनी बच्चे और वाइफ को वापस ला सके। माइल्स स्क्वाड और पीटर भी पार्कर जहां की डायमेंशन की पीटर पार्कर के घर जाते हैं जहां पर मिलती है। यह पीटर पार्कर की आंटी को देखकर समझ आती है कि ये उसका Spider-Man नहीं है। इसके बाद वो उनको Spider-Man के एक सीक्रेट रूम में ले जाती है। वहां जाकर ने Spider-Man के तीन और वर्जन भी मिलते हैं जो कि थी पहनी पाकर Spider-Man ऑल और Spider-Man हैन है। ये लोग कहते हैं कि हम उस कोलाइडर को डीएक्टिवेट कर देंगे। माजिन को कहता है कि ठीक है, मैं भी तुम लोगों के साथ चलूंगा, तुम लोग अपनी अपनी डायमेंशन में चले जाना और मैं उसे डीएक्टिवेट कर दूंगा। माइल्स इनकी बातों से हट होता है। ये बात अपने पेरेंट्स को भी नहीं बता सकता था। इसके वो अंकल एरल को कॉल करता है। अंकल एरल से कहते हैं कि मुझसे मिल लेना। जब उनके घर जाता है तो वहां पर उसे किसी की आहट सुनाई देती है। जब वो देखता है तो उसे क्राउले नजर आता है, पर क्राउल कोई और नहीं अंकल खुद थे। माइल्स ये देखकर बहुत हैरान होता है और वहां से भागता है। अंकल एरल को तो नहीं पता था कि ये कौन है, उन्हें सिर्फ इतना पता था कि Spider-Man के कॉस्ट्यूम में कोई उनकी घर आया था। यह नहीं पता था कि को माइल्स है। क्राउले अब Spider-Man को फॉलो करने लगता है और माइल्स जाता है Spider-Man के घर पे, जहां पर सब उसका वेट कर रहे थे। वो जाते साथ ही सबको पता है कि कैसे उसके अंकल एनर्जी प्रॉब्लम है। वहां पर जब दरवाजा खुलता है तो किंगपिन की पूरी आर्मी थी, यानी कि गो गोपालन ट्रेवलर और स्कॉट पीएम, बाकी सब भी। अब इन सब लोगों की लड़ाई हो जाती है। किंगपिन सारे के सारे Spider-Man को मारना चाहता था। इसी दौरान क्रॉलर इस्माइल Spider-Man के पीछे पड़ जाता है और वो उसको पकड़ भी लेता है। यहाँ पर माइल्स अपना मास्क उतरता है और अंकल देखकर हैरान हो जाती है कि यह तो माइल्स है और अब उसे मार नहीं सकते थे। पर जब किंगपिन देखता है कि उसे मार नहीं रहा तो वो खुद अंकल को ही मार देता है। अंकल एरल यहाँ पर मर जाते हैं। वहां पर माइल्स के बाद भी जाती है जो कि एक पुलिस ऑफिसर थी। जब वो देखते हैं कि उसकी डेथ हो गई है तो वो इसका क्लेम की Spider-Man पर डाल देते हैं और वहां से माइल्स घर चला जाता है, जहां पर बाकी सारे Spider-Man फीस का वेट के रही थी को फिर से माइल्स को बताती है कि तुम हमारे साथ नहीं जा सकती। माइल्स को बताते हैं कि इस डायमेंशन के कोलाइडर को पीटर पी पाकर ही बंद करेगा, क्योंकि वो ये सब नहीं कर सकता। ये सब लोग माइल्स को बंद करके वहां से चले जाते हैं ताकि वो वहां पर ना आ सके। माइल्स बहुत उदास था कि वो उनकी मदद नहीं कर पा रहा और उसके बाद भी माइल्स को लेकर काफी परेशान थे, क्योंकि सिटी में बहुत अजीब हालात हो चुकी थी और वो माइल्स को लेकर बहुत अपसेट थे। माइल्स को बंद बैठा था और वहां पर उसको अपनी एक ओर से पावर डिस्कवर होती है जो कि थी पायो इलेक्ट्रिक पावर। यहाँ पर गुड्स पावर को यूज करते हुए फ्री कर लेता है और जाता है Spider-Man की आंत के घर, जहां से वह यूएसपी लिखित वहां से निकल पड़ता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि किंगपिन ने Spider-Man के ट्रिब्यूट में एक बहुत बड़ी पार्टी ऑर्गेनाइज की थी।
जहां पर हर कोई Spider-Man की कॉस्ट्यूम में था, इसलिए बाकी सारे डायमेंशन के Spider-Man को अंदर जाने में कोई प्रॉब्लम ना हुई और वो वहां पहुंच गए जहां पर सुपर कोलाइडर था। इनके साथ साथ माइल्स की वहां पर आ चुका था। वो इतने सारे इंसिडेंट के बाद अपनी पावर को कंट्रोल करना सीख चुका था ही लोग जब कोलाइडर के पास पहुंचते हैं तो डॉक्टर लिबिया भी वहां पहुंच जाती है किंगपिन के बाकी सारे लोगों के साथ। इन सारे के सारे Spider-Man और उनमें लड़ाई साथ हो जाती है। पर एक टाइम था जब कोलाइडर एक्टिवेट होता है तो बाकी सारे Spider-Man को अपनी अपनी डायमेंशन में जाना पड़ता है। यहाँ पर सब के सब चले जाते हैं। पहनी पाकर स्पाइडर हम सब के सब अब यहाँ पर बचता है सिर्फ माइल्स, क्योंकि पीते पी पाक भी अपनी डायमेंशन में जा चुका था। माइल्स की लड़ाई अब स्टार्ट होती है, किंतु से किंगपिन वहां पर अपनी फैमिली को ढूंढ रहा था और उसको जब अपनी फैमिली नहीं नजर आती तो वो हर चीज उठाकर माइल्स को मारने लगता है। वैसे तो किंगपिन के सामने माइल्स कुछ भी नहीं था। यहाँ पर माइल्स अपनी हिम्मत नहीं हारता और बहुत ही ज्यादा तकलीफ में भी वो किंगपिन से लड़ता रहता है। में वो अपनी ज्यादा पावर से किंगपिन पर अटैक कर देता है, जिसके बाद विलन हार जाता है और यहाँ पर माइल्स को लाइटों को बंद करने में कामयाब हो जाता है। यहाँ पर माइल्स के फादर भी दूर से सब कुछ देख रहे थे और वो समझ जाते हैं कि सबको बचाने वाला Spider-Man ही है, पर वही ये नहीं जान पाते कि, कि माइल्स है, क्योंकि माइल्स के पास कॉस्ट्यूम था। माइल्स समझता है कि उसके पिता बहुत परेशान होंगे तो एक दफा उनके कॉल कर लेनी चाहिए। इसके बाद मास्क पहनकर ही अपने फादर के सामने जाता है और को गुड बाय कहता है। इसके साथ ही साथ इस सिटी का नया Spider-Man माइल्स था। बाकी सारी Spider-Man सभी डायमेंशन से पहुंच जाते हैं। तो इसी के साथ इस movie की यहीं पर ही हैप्पी एंडिंग हो जाती है। दोस्तों यहाँ तक आ ही गए हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और भी ऐसी ही movie explain वीडियो देखने के लिए चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे आपसे बहुत ही जल्द अगली ऐसी ही धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।